लेकिन सौभाग्य से स्थितियाँ बदलती हैं और संबंध फिर सामान्य होने का प्रयास होता है और चीन के प्रति अविश्वास की भावना नेपाल के मन में जागती है। क्यों? क्योंकि जिस तरीके से चीन ने भारत पे अकारण ही हमला किया था, जिस तरीके से चीन ने भारत की कुछ ज़मीन पर अकारण ही कब्जा किया था और भारतीय ज़मीन को अपना बताने की कोशिश की थी, नेपाल इस पूरे घटनाक्रम को देख रहा था और उसने समझ लिया कि चीन पर विश्वास नहीं किया जा सकता। इसलिए उसने अब फिर भारत की ओर मुड़ना शुरू किया, भारत की ओर देखना शुरू किया, भारत से अपनी मित्रता पुनः बढ़ाने का प्रयास शुरू किया। इसी प्रयासों के फलस्वरूप उन्नीस सौ में ही देखिए, नेपाल नरेश जो हैं, जिन्होंने 1960 में बयान दिया था कि भारत हस्तक्षेप कर रहा है उनके आंतरिक मामलों में, अब वो चीन की वास्तविकता को जानने के बाद भारत की ओर झुकते हैं और भारत के तेरह दिन की यात्रा में आते हैं। Thirteen day long day visit to India by the Nepal Naresh of Nepal. और इसमें क्या होता है कि चीन नेपाल मार्ग का जो प्रयास चल रहा था काठमांडू, जिसका मैंने जिक्र किया, वह काम बंद कर दिया जाता है। भारत के नेता भी चीन जाते हैं, नेपाल जाते हैं, यात्राएँ होती हैं और नेपाल भारत संबंध 1966 आते आते प्रगाढ़ हो जाते हैं। यानी उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ बासठ के काल में जो संबंध खराब हो गए थे वे वापस पुनर्स्थापित होते हैं और उन्नीस सौ बासठ तिरसठ से उन्नीस सौ छियासठ आते आते वापस अच्छे संबंध हो जाते हैं। 1971 में दोनों देशों के मध्य कोसी और गंडक नदी को लेकर समझौता होता है, जो नेपाल की एक बहुत अहम योजना थी। कोसी नदी पर बांध बनाना, गंडक नदी पर बांध बनाना, ये एक बहुत खर्चीली और बहुत अहम योजना थी। और इससे क्या होता है कि दोनों के बीच बहुत निकटता आती है, परंतु चीन इस सब को देख, देखते हुए चुप नहीं था। वो सतत रूप से प्रयास कर रहा था कि नेपाल के मन में भारत के प्रति अविश्वास पैदा किया जाए। कुछ न कुछ वो हथकंडे अपनाते रहता था। छोटी-छोटी बातों को बड़ा रूप देते हुए भारत नेपाल के संबंधों में कटुता लाने का प्रयास करता था। लेकिन इन सब के बावजूद उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के मद्देनज़र नेपाल जाग चुका था और वह भारत से अपने संबंध बनाए हुए था। नेपाल इस बात पर विश्वास करने लगा था कि भारत कम से कम साम्राज्यवादी विचारधारा वाला देश नहीं है। साम्राज्यवादी विचारधारा मतलब ऐसी विचारधारा जिसमें दूसरे देश के क्षेत्रों पे कब्जा किया जाए, जैसा चीन ने किया था। उसने तिब्बत पे कब्जा किया, उसने भारत के कुछ क्षेत्रों में कब्जे का प्रयास किया और कब्जा किया उन्नीस सौ बासठ के युद्ध में। इस सबको देखते हुए नेपाल की आँख खुली और उसने भारत की ओर अपने को मोड़ा। 1974 आते आते नेपाल ने भारत की खुले दिल से प्रशंसा भी की, लेकिन 1974-75 में सिक्किम का जब भारत में विलय होता है, सिक्किम, देखिए नक्शे में सिक्किम कहाँ है। भारत के उत्तर में नेपाल के नीचे एक बहुत छोटा सा देश जो चारों तरफ से इन लोगों से घिरा है, वो देश अपने बल पर कुछ नहीं कर पाया। तो सिक्किम और भारत इन दोनों के बीच में एक समझौता आता है जिसके तहत सिक्किम भारत में विलय के लिए अनुरोध करता है, स्वीकार हो जाता है और भारत में विलय हो जाता है। अब ये मामला भारत और सिक्किम के बीच का था, पर इस घटना को चीन और नेपाल थोड़े दूसरे नज़र से देखते हैं। अभी तक चीन के पास कोई ठोस कारण नहीं था भारत की साम्राज्यवादी नीति के बारे में कुछ कहने का या भारत के पर साम्राज्यवादी होने का आरोप लगाने का, लेकिन सिक्किम का भारत में विलय इसे चीन ने बहुत बढ़ा चढ़ा कर बताया और उन्नीस सौ चौहत्तर पचहत्तर में जो ये विलय हुआ इसको उसने प्रभुत्ववादी व्यवहार बताया, प्रभुत्ववादी, और नेपाल ने भी इस बात पर अपनी चिंता जाहिर की। लेकिन दोनों देशों के बीच संबंध बने रहे और आना जाना आदान प्रदान होता रहा, संबंधों की विशेषता को भी स्वीकार किया गया और उसके साथ ही ये कोशिश सतत रूप से बनी रही कि भारत और नेपाल एक दूसरे से निकट संबंध बनाए रखें। इसके बाद एक दौर आता है जिसे हम उन 1980 के आसपास देखते हैं। इस दौर में क्या हुआ कि भारत में नई सत्ता आती है।
1977 से 1980 का काल भारत में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार का होता है। लेकिन इस गैर कांग्रेसी सरकार के काल में भी अटल बिहारी वाजपेयी, तत्कालीन विदेश मंत्री, वो बहुत अच्छे संबंध रखते हैं नेपाल के साथ। और इस प्रकार 1980 तक हम कह सकते हैं कि उन्नीस सौ बासठ के बाद जो संबंध बेहतर होने की प्रक्रिया शुरू हुई थी 1980 आते आते वह ठोस हो गई। 1980 में सरकार बदलती है, केंद्र में भारत में कांग्रेस की सरकार वापस आती है और एक बार फिर कोशिश होती है कि इन संबंधों को और मजबूत बनाया जाए। इस दौरान भारत के राष्ट्रपति, भारत के प्रधानमंत्री नेपाल की यात्रा करते हैं, नेपाल नरेश भी भारत आते हैं और 1950 में जो संधि हुई थी, व्यापार संधि, जिसके तहत मुक्त व्यापार, एक तरीके से एक दूसरे क्षेत्र में ज़मीन खरीदने की सुविधा, प्रॉपर्टी बनाने की सुविधा, ये सब जो होता है, जिसे हम भारत नेपाल व्यापार और पारगमन संधि कहते हैं, उसके अंतर्गत कुछ नई बातें और जोड़ी गईं। आर्थिक, व्यापारिक पूर्णतया उसे छोड़ दिया और भारत को बताए बिना नेपाल द्वारा चीन से भारत मात्रा में अत्याधुनिक हथियारों के विचार विमर्श नहीं, बल्कि भारतीय की सहमत लेना भी अनिवार्य था। देखिए इसमें क्या होता है। भारत को बताए बिना नेपाल चीन से भारी मात्रा में हथियार खरीदता है, भारत से किसी तरह का विचार विमर्श भी नहीं होता और एक पक्षीय निर्णय ले लेता है। परिणाम क्या होता है कि भारत अब पुनः चिंतित हो जाता है कि नेपाल ने चीन का सहारा लिया है और एक तरीके से बिना बताए। इसके अतिरिक्त नेपाल में रह रहे भारतीयों को भी वापस जाने के लिए परेशान किया गया, नागरिकता का प्रश्न उठाकर उन्हें बाहर निकालने की कोशिश की गई, एक तरीके से षड्यंत्र रचा गया। तो 80 में फिर रिश्तों में खटास आती है और खटास का कारण क्या है? चीन के द्वारा अचानक नेपाल को मदद देने की संधि, नेपाल द्वारा अचानक चीन की ओर मुड़ना, इस क्रम में जो 1950 में जो ये संधि हुई थी वो उन्नीस सौ नवासी में समाप्त हो गई और नेपाल ने इस संधि को आगे बढ़ाने से इनकार कर दिया। यहाँ पर रिश्ते हमारे बहुत ख़राब होते हैं। 1950 की ये पारगमन संधि, व्यापार संधि जो थी, जो रिन्यू हुई थी, जिसे पुनः आगे बढ़ाया गया था, उस संधि को नेपाल ने आगे बढ़ाने से इनकार कर दिया और उन्नीस सौ नवासी में ये संधि यहाँ समाप्त मान दी गई, इस संधि को आगे नहीं बढ़ाया गया। अब इस व्यापारिक संधि के आगे ना बढ़ाए जाने से इसके क्या परिणाम हुए और परिणाम का असर क्या पड़ा? परिणाम तो एक चीज़ है और परिणाम के मद्देनज़र स्थितियों में क्या अंतर आया? पहला तो ये कि ये व्यापारिक संधि जो थी, जो 1950 से चल रही थी, ये नेपाली जनता के लिए बहुत अहम थी। भारत आना जाना, भारत उनके लिए लगभग एक अपने ही देश जैसा था। उन लोगों का आवागमन भारत में एक सामान्य प्रक्रिया थी, व्यापार एक बहुत सामान्य प्रक्रिया थी, उसके लिए कोई ज़्यादा ऐसी अंतर्राष्ट्रीय जो आ, मामले होते हैं ऐसे उनके लिए नहीं किए गए थे और एक खुला मुक्त व्यापार होता था। अब जब ये संधि हटा दी गई तो वहाँ की जनता बहुत परेशान हो गई, उनकी आर्थिक कठिनाइयाँ बढ़ गईं, क्योंकि भारत से उनकी लेन देन बहुत थी, भारत के लोगों से उनका लेन देन बहुत था और ये कठिनाइयाँ बहुत बढ़ गई। यद्यपि इन कठिनाइयों के लिए नेपाल की सरकार ही दोषी थी, क्योंकि उसी ने इस संधि को बढ़ाने से इनकार कर दिया था, लेकिन उसने इसका दोष भारत पे मढ़ा। चीन ने भी इस मौके का फायदा उठाते हुए नेपाल को आर्थिक मदद देने का प्रस्ताव भी रखा और नेपाल की सरकार भी जनता की इस बढ़ती समस्या के लिए भारत को दोषी बताने का दुष्प्रचार करने लगी और ये सब वही चीन की ही शह पर हो रहा था। चीन नेपाल का सतत रूप से साथ देते रहा और उसका प्रयास ये था कि वो नेपाल में अपने प्रभाव को बढ़ाए और उसके लिए वो मौका ताकते रहता था। ये मौका उसी ने पैदा किया था और उस मौके का फ़ायदा उठाना चाह रहा था। इस प्रकार अब हम आ गए हैं 1950 से लेकर 1990 तक के भारत नेपाल संबंधों के घटनाक्रम में। अब उन्नीस सौ नवासी में स्थितियां कुछ बदलती हैं। एक ओर जहां संधि आगे बढ़ाने से मना कर दिया जाता है नेपाल के द्वारा, तो दूसरी ओर नेपाल की जनता नाराज होती है और वहां के शासन भारत को उसके लिए दोष देता है, क्योंकि इनकी आर्थिक स्थिति बड़ी कमज़ोर होने लगी। और आर्थिक स्थिति कमज़ोर क्यों होने लगी, इसका कारण मैंने बताया, क्योंकि जो खुला व्यापार था वो एक तरीके से बंद हो गया। काफ़ी नेपाली लोग भारत में व्यापार करते थे और रोज का जाना आना होता था उनका, अब वो सब बंद हो गया। लेकिन उन्नीस सौ नवासी में भारत में सरकार बदलती है और कांग्रेस के बाद अब राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार आती है। राष्ट्रीय मोर्चे की सरकार जो आती है वो नेपाल के साथ संबंध सुधारने का प्रयास करती है।
और एक तरीके से भारत के इन प्रयासों का एक तरीके से पॉजिटिव रिस्पांस मिलना प्रारंभ होता है। फरवरी 90 से नेपाल भारत के द्वारा किए गए प्रयासों को एक तरीके से स्वीकार करता है। लोकतांत्रिक आंदोलन की सफलता के साथ दोनों के बीच मैत्री बढ़ती है, क्योंकि 1990 में नेपाल के अंदरूनी राजनीतिक माहौल में वहाँ लोकतंत्र की पुनर्स्थापना होती है, लोकतांत्रिक आंदोलन होता है, और जिससे भारत ने अपने को दूर रखा था, क्योंकि भारत कतई नहीं चाहता था नेपाल को ये महसूस कराना कि वह उसके मामले में दखल दे रहा है। लेकिन इसके बावजूद नेपाल में लोकतांत्रिक बयार के चलते वहाँ लोकतंत्र की स्थापना होती है, वह सफल होता है और नेपाल के चुने हुए प्रधानमंत्री, चुने हुए प्रधानमंत्री भट्टराई भारत की यात्रा पर आते हैं और नेपाल और भारत के बीच एक पुनः नए संबंधों की स्थापना होती है। ये 1990 की घटना है। यानी पुनः मैत्री क्यों? क्योंकि पुनः कांग्रेस की सरकार के बदले अब राष्ट्रीय मोर्चा की सरकार, जिसके द्वारा नया प्रयास। ऐसे ही नेपाल में लोकतंत्र का बढ़ता दबाव, जन आंदोलन और लोकतंत्र की सफलता। तो अब दोनों ही देशों की सरकार लोकतांत्रिक हो गई थी। वहाँ लोकतांत्रिक तरीके से चुने हुए प्रधानमंत्री भट्टराई भारत की ओर विशिष्ट संबंध रखना चाहते थे और इस प्रकार फिर आदान प्रदान होता है, फिर संबंध बेहतर होते हैं और उन्नीस सौ इक्यानवे के अंत में नेपाल के प्रधानमंत्री कोइराला की भारत यात्रा से दोनों के बीच में बहुत गहन संबंध हो जाते हैं। दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में दोनों देशों के बीच पाँच समझौते होते हैं। दोनों देशों के बीच कितने समझौते? पाँच समझौते होते हैं और भारत नेपाल संबंध, पारस्परिक संबंध वापस घनिष्ठ हो चले। ये वहाँ ये परिवर्तन क्यों आया? नेपाल में लोकतंत्र आने से, भट्टराई की सरकार और उसके बाद कोइराला की सरकार, नेपाल के प्रधानमंत्री जीपी कोइराला, गिरजा प्रसाद कोइराला, इनकी सरकार आई और शिखर वार्ता हुई भारत और नेपाल के बीच, दोनों के प्रधानमंत्रियों के बीच, दोनों के प्रमुखों के बीच और पाँच समझौते हुए। इस प्रकार घनिष्ठता का नया दौर प्रारंभ होता है उन्नीस सौ बयानवे से। एक और वहाँ लोकतांत्रिक सरकार थी और भारत का लोकतांत्रिक होना नेपाल के लिए, नेपाल की राजनीति के लिए अच्छा संकेत था। पर दूसरी ओर दुर्भाग्य से नेपाल के अंदर की राजनीतिक गतिविधियाँ वहाँ पे अस्थिरता पैदा कर रही थी। और इस बार की अस्थिरता के लिए भी एक तरीके से चीन या चीनी विचारधारा ही जिम्मेदार थी। चीनी या चीनी विचारधारा से हमारा तात्पर्य क्या है? साम्यवादी विचारधारा। नेपाल में साम्यवादी शासन की स्थापना के समय आशंका होने लगी थी कि इससे भारत नेपाल संबंध खराब हो जाएँगे। उन्नीस सौ चौरानवे में वहाँ पे साम्यवादी सरकार आती है, लेकिन सौभाग्य से साम्यवादी सरकार के आने के बावजूद भी ये शंका गलत साबित हुई और भारत और नेपाल के संबंध अच्छे बने रहे, मैत्रीपूर्ण रहे, पहले जैसी रहे। उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे में दोनों के बीच में और संधियां हुई और समझौते हुए और उन्नीस सौ छियानवे में नेपाली संसद ने बहुमत से इन समझौतों को स्वीकृति देकर एक सरकारी ठप्पा उसमें लगाया भारत नेपाल के बढ़ते संबंधों पर। वहाँ पे साम्यवादी सरकार के आने से जो ये शंका थी कि शायद इस साम्यवादी विचारधारा का झुकाव चीन की ओर होगा, ये एक तरीके से निर्मूल साबित हुआ। उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे में भी यही परिवर्तन वहाँ चलते रहे, लेकिन सरकारें वहाँ की बदलती रहीं पर उनका झुकाव सतत रूप से भारत की ओर रहा। जीपी सरकार, जीपी कोइराला, गिरजा प्रसाद कोइराला के नेतृत्व में 2000 के आसपास छठी सरकार आई, छठी बार, यानी 10 वर्ष के काल में देखिए कितनी सरकारें बदली, लेकिन फिर भी हमारे दोनों के संबंध में कोई कड़वाहट नहीं आई है, कोई प्रतिकूल प्रभाव नहीं पड़ा है। और यहाँ ये भी जानना जरूरी है कि नेपाल ने अभी तक भारत के जो आणविक परीक्षण हुए थे, उन्नीस सौ अंठानवे में भारत ने आणविक परीक्षण किया था, आपको याद होगा, पोखरन में, जहाँ पर 5 परमाणु प्रयोग किए थे उसने, नेपाल ने इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं की। अर्थात नेपाल कम से कम भारत के इस आणविक प्रयोग के प्रति प्रतिकूल प्रतिक्रिया नहीं कहा, नहीं की, यही एक बहुत अच्छी बात है। अन्यथा चीन और पाकिस्तान और कुछ अन्य देशों ने तो भारत के इस परमाणु परीक्षण पर बड़ी कड़ी प्रतिक्रिया की थी। अमेरिका उस प्रतिक्रिया में सबसे आगे था, लेकिन भारत, नेपाल भारत के एक अच्छी पड़ोसी के नाते उसने इस पर किसी भी तरह की प्रक्रिया देने से अपने को दूर रखा। ये स्वयं में भारत और नेपाल की मित्रता, प्रगाढ़ता, गहरे संबंधों को बताता है। ये वो दौर भी था जब रिश्तों में किसी तरह के उतार होने की स्थिति में, रिश्तों में किसी तरह के खटाव, खटास होने की स्थिति में नियमित रूप से भारत सरकार और नेपाल सरकार के बीच में संबंध बने रहे। विदेश सचिवों के माध्यम से, वित्त मंत्रालय के अन्य अधिकारियों के माध्यम से और इस प्रकार जो संबंधों में कभी-कभी गतिरोध होता था, उस गतिरोध को रोकने में सफलता मिली। अप्रैल अंठानवे की अवधि में भारत ने तो नेपाल को काफ़ी आर्थिक सहायता देने का वादा किया और अपना व्यापार 346 करोड़ रुपए तक पहुंचाया। भारत और नेपाल के बीच का जो व्यापार है वह काफ़ी बढ़ गया उन्नीस सौ अंठानवे, निन्यानवे या सन 2000 आते आते तक। मई अंठानवे में भारत के राष्ट्रपति नेपाल जाते हैं और इस प्रकार भारत के प्रथम नागरिक के नाते 12 वर्ष बाद किसी की यात्रा होती है नेपाल। भारत के राष्ट्रपति के आगमन पर वहाँ के नरेश सपत्नीक भारत आते हैं और 1999 में उनकी ये राजकीय यात्रा होती है। इस दौरान भारत और नेपाल के बीच फिर से पारगमन संधि 1990 में होती है। वह संधि जो समाप्त हो गई थी 1990 में पारगमन संधि, 1999 में फिर से ये पारगमन संबंधी होता है और 2006 तक की अवधि के लिए इसे बढ़ा दिया जाता है। सन निन्यानवे में इस संधि के आने से भारत और नेपाल की सीमा पर जो दिक्कतें थी आवाजाही में, वो दिक्कतें काफ़ी हद तक दूर होती हैं और ये सात वर्षों के लिए चलती हैं और फिर इसे बढ़ा दिया जाता है। 1999 में भारत के विदेश मंत्री भी यात्रा करते हैं और इस प्रकार दोनों के संबंध अच्छे बने रहने का सतत प्रयास रहता है। जनवरी 2002 SAARC, S A A R C, South Asian Association of for Regional Cooperation, South Asian Association for Regional Cooperation, जिसे हिंदी में दक्षेश भी कहते हैं। सार्क देशों का सम्मेलन, इस काल में सार्क की भी स्थापना हुई थी, जिसमें दक्षिण एशियाई देश एक गुट बनाते हैं, जिसमें अफगानिस्तान भी एक विशिष्ट अतिथि के रूप में शामिल किया जाता है बाद में, क्योंकि अफगानिस्तान वैसे तो मध्य एशिया में आता है, लेकिन चूंकि उसकी इस क्षेत्र से ज़्यादा निकटता है, उसे दक्षिण एशिया के सम्मेलन में भी एक स्थान दिया गया है एक विशिष्ट अतिथि के नाते।
तो ये सार्क का जो सम्मेलन होता है, इस सार्क के सम्मेलन, ग्यारहवें सम्मेलन में 2002 को ग्यारहवां सम्मेलन काठमांडू में वाजपेयी जी जो भारत के प्रधानमंत्री हैं वो वहाँ जाते हैं और नेपाली संसद के अंदर आतंकवादी हमले की कठोर निंदा होती है। इस प्रकार भारत और नेपाल के संबंधों में यदि कोई बाधा है तो वो यही कि 1950 की संधि की शर्तें। इस संधि के अनुसार दोनों देशों ने निर्णय लिया था कि दोनों देशों का यह दायित्व है कि किसी विदेशी हस्तक्षेप को एक दूसरे की सुरक्षा की दृष्टि से स्वीकार नहीं करेंगे। मैं इस बात को पुनः दोहरा दूँ कि भारत और नेपाल के संबंधों में यदि अब कोई बाधा बची है तो वो केवल यही है कि 2000 या 1950 में जो संधि हुई थी, उस संधि के तहत जो एक शर्त थी कि एक पर हमला हम दूसरे पर हमला माना जाएगा, या एक तरीके से ऐसा ना कहूँ तो बेहतर होगा, ये कहना ज़्यादा उचित होगा कि संधि के अनुसार ये निर्णय था कि दोनों देश पर यह दायित्व है कि किसी भी विदेश शक्ति को एक दूसरे पर हस्तक्षेप करने का अधिकार नहीं दिया जाएगा, वह सुरक्षा का मामला माना जाएगा। ऐसा भी पूरी तरह से लागू नहीं हो पाया है। नेपाल भारत और चीन दोनों से लाभ चाहता है। नेपाल का स्वार्थ है, हर देश का अपना स्वार्थ होता है, नेपाल का भी अपना एक स्वार्थ है। और स्वार्थ क्या है? और किसी भी देश की विदेश नीति अपने स्वार्थ के लिए ही को ध्यान में रखकर ही बनाई जाती है, अपने देश के सर्वोहित को सर्वोपरि रखकर ही बनाई जाती है। तो नेपाल की विदेश नीति में उसका स्वार्थ ये है कि वह दोनों देशों, पड़ोसी देशों से समान दूरी बनाए रखे, चाहे वो भारत हो चाहे वो चीन हो। तथा भारत को ऐतिहासिक दृष्टि से, सांस्कृतिक दृष्टि से अपने को निकट पाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसे अवसर आए हैं जब भारत पर उसने शंका की है और इसी कारण दोनों में कभी-कभी गतिरोध हो जाता है, जो गतिरोध वर्तमान शासन में, वर्तमान केंद्रीय सरकार के काल में ऐसे इन गतिरोधों को भी हटाने का लगातार प्रयास हो रहा है। लेकिन निष्कर्ष ये कि भारत और नेपाल के संबंध 1950 के पूर्व ऐतिहासिक संबंधों के मद्देनज़र, धार्मिक सांस्कृतिक संबंधों के मद्देनज़र 1950 से 1955 तक बहुत अच्छे रहे 1955-56 तक। उसके बाद छप्पन बासठ के दौर में थोड़ी सी खटास आई, बासठ से छियासठ और उसके बाद फिर सतत रूप से उसमें सुधार होता गया और बेहतर संबंध होते गए। लेकिन फिर बीच में एक काल आया जब संबंधों में फिर उतार आया। उन्नीस सौ नवासी नब्बे से अब तक हमारे संबंध नेपाल के साथ अच्छे बने हुए हैं। जहाँ तक भारत और नेपाल के संबंधों की बात है, उन संबंधों में हमेशा चीन की छाया रहती है। यदि संबंधों में उतार है तो उसका कारण चीन रहता है, क्योंकि चीन के लिए भी नेपाल सामरिक महत्व का उतना ही इम्पोर्टेंट देश है जितना वो भारत के लिए है। तो भारत सतत रूप से इस बात के प्रति जागरूक है कि वह नेपाल के साथ मधुर संबंध बनाए रखे और भरसक कोशिश करे कि नेपाल उसके अपने मित्र राष्ट्रों में बना रहे।